गुद मारें श्टुडान कॉल हम लोगोंने रिप्रेक्टिट इंडेक्स की शॉट नौट पूरी देख देख दी ना बाई और लगवग सबी लोगोंने उसको प्रिपीर भी कर दी होगी को कि अज हमें थोड़ा आगे बढुना हैँ जैसे हमने दो के मीडर्ण के मीडर समीड एण पूनवेक्स मीरा आज हम mater को टा प्रूरी के लेन्स देखने वोनगेब लेंस and convex lens but lens देखे उससे पहले ओनकी थोड़ी definition भी देखनी पड़े क्या मेल लाइक mirror की अंदर हम लोग ने different type डेफिनेशन देखी थी कब डेफिनेशन क्यांसी दी मिराइक एंदर first the radius of curvature second number की definition कॉंसी दी centre of curvature थर्ड नबर की देफिनेशन ओर फोर्थ नबर की देफिनेशन पॉंसी दी प्रिंसीपल एक्सेस फीफ्थ नबर की देफिनेशन पॉंसी दी प्रिंसीपल फोकस और सेवर नबर की देफिनेशन पॉंसी दी पॉकल लेंटी डेफिनेशन थे ब्रबरे वोई डेफिनेशन अब आधिने लिए वह भी हमें क्या करनी पड़े कि डिपरेंट के डेफिनेशन हमने देखा था तर्फव बनते हैं वह किसमें से बनते हैं स्पैरीकल सेलमेज से यह जो हमारे लेंस है करसे बहुतए यह जो करने यह जो बहुत है Сंब लेंस दिस जडिए बकारने लाइसिए बंगते हैं क्या बहते हैं लेंस तो जैसी डेफिनिशन मैंने आपको बोला था आप लोग मिरर की डेफिनिशन फक्की कर लोगे तो यहां पर लेंसी डेफिनिशन लिखने में आपको बिल्कुल डिफिकल्टी नहीं हूँ लाइक फर्स्ट डेफिनिशन लेंस के लिए रेडियस अब करवेचर फर्स्ट डेफिनिशन कोंसी है रेडियस अब करवेचर उसके लिए कंसा सिबल यूज़ करते हैं श्टूड़ आर सिमल आपलोग पर चुके हो कभाई रेडियस अब करवेचर आप कभाई आगे हम लोगोने क्या लिखी थे कभाई दो रेडियस अब स्पेरिकल सेल दो रेडियस अब स्पेरिकल सेल रॉम दो लेंसी आर्म में या तो फॉर्मड दो रेडियस अब क्या लिखेंगे दो रेडियस the radius of a spherical cell from which lens are made or formed is called radius of curvature radius of curvature the radius of spherical cell from which lens are formed the radius of spherical cell the radius of which we can make a lens the radius of curvature radius of curvature the radius of spherical cell from which lens are made the center of spherical cell the center of spherical cell the center of spherical cell is spherical cell the center of spherical cell from which lens are formed is called center of curvature definition the center of spherical cell the center of spherical cell is called center of curvature बना दीपाओगे बना दीपाओगे बना देपिनेशन इने दीपाओगे first comes the radius of curvature to the radius of spherical cell from which lens are formed is called radius of curvature second comes the center of curvature जिसको क्या बोलते हैं C the center of spherical cell spherical cell का center जिसमें से हम लोग क्या बनाते हैं lens बनाते हैं क्या बनाते हैं lens त्यारकि the center of spherical cell from which lens are formed is called center of curvature C clear चलो बापर third number की definition कौनसी थी पोल कौनसी थी पोल या पर बड़ थोड़ा चीज़ होगा या बड़ नुबर की आपकी definition कौनसी आएगे optical center कौनसी आएगी भाई या पर कौनसा था भाई पोल और या पर कौनसा बड़ाएगा optical center ओ तो सेब उसकी जैसी definition है क्यों भाई सपोज यह हमारे एक lens है यह convex lens है क्योंसा lens है वह convex lens और यह वादा जो है उसकी inner surface reflecting यह क्योंसा है convex और यह क्योंसा है वह आपका क्यों के inner direction में कान के जैसा ब्राबर यह से दो टैट के lens आएगे यह convex lens यह बाजू वादा है वह क्योंसा है वह concave lens यारे कि जो magnifying lens फाई स्टाटर के अंदर साइल से फर्स्ट नमर का चेप्टर था magnifying lens जैने गुजरादी में क्योंसा है वह क्योंसा है वह क्योंसा है यूजपी किया होगा वह सारी बार अपनी स्कीन जलाने का टाइबी किया होगा या तो पेपर को बर्न करने का टाइबी किया होगा वह जो magnifying lens है वह क्या है वह convex lens है क्योंसा लेंस है तो यह जो convex lens है यह जो surface है वह उसकी reflecting surface उदर reflecting लिखते थे इदर वह सा बढ़ाएगा refracting वह सा बढ़ाएगा refracting यालिगे the center of the center of refracting surface the center of refracting surface of a lens is for optical center को यालि यह जो lens है इसकी refracting surface है वो refracting surface को अपना एक क्या होगा वह सेंटर ये सेंटर को हम लोग क्या बोलते है वह अप्टीकल सेंटर को clear वापर पोल की definition लिखते पोल की definition क्या लिखते थे the center of refracting surface of mirror is word pole पे या आपर कौंसा बढ़ाएगा optical center कोंसा आएगा बढ़ाएगा तो अप्टीकल सेंटर की definition को से the center of refracting surface of lens is called optical center उसको क्या बोलते है वह अप्टीकल सेंटर को लिखपाओ के बापर पोल था या आपर कौंसा है वह what is optical center the center the center of refracting surface of lens is called optical center चलो फो तोशने एक्स रिपनिछ भास प्रिंसीबग एप्रिंसीब आप सिङरे एक्स जो शो आपकें जैसे वी कैसे प्रिंसीर मुसेख अठीक करथकों एक पोल पी is called principal axis ऐसा mirror के बारे में लिखा था यहाँ पर थोड़ा बड़ चेंज होगा देखो उदर क्या था पोल यहाँ वार कौन सा बड़ है ओपीकल सेंटर यहाँ आपार ओपीकल सेंटर है तो definition में सेर्प चेंज क्या होगा यहाँ वीजनरी लाय पासिंट्रो एद में दगार शेंटर उसल्एक क्या रिखें यहें एन इमिजनरी लाइन पासीं तुम में शृट्प सेंटर ने खाल के सब्सक्राइब कॉलसी ए एने लिए इसक्राइन खुर्था है स्चीनम क्यांदार ता निया अन दो पास, आग वाघ si ? हुआš Sपन्तर अ प्रवचिर्ट नियक्स, च मालमै जाने सानि है वाघकी है optical center O, is called, principal axis. लिए बाविब अगे, what is a principal axis? An imaginary line passing through, center of curvature C. and optical center O is called principal axis, clear? लिख पाओगे, चलो, next definition कौन सी थी? aperture, कौन सी थी? चलो, aperture की definition क्याने की थी? आप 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 लोगो को, the diameter of reflecting surface of mirror is called aperture क्याने का था, the diameter का reflecting surface of cold mirror या तो mirror is called aperture से यावर भी ऐसा आएगा, देखो ये mirror है, इसका ये diameter क्या है बैए? ये mirror इसकी ये पूरी reflecting surface है, उसका पूरा diameter बनेगा वो diameter को क्या बलते ही बैए? aperture, क्या देखेंगे, the diameter the diameter of reflecting surface of lens is for aperture, उसको क्या बलेगे? aperture बलेगे, फिर्स्ट रेपिशन फॉन से एकी student हम लोगो ने? the radius of curvature, the radius of curvature की definition क्या है, तो the radius of spherical cell from which lens are formed, the radius of, एको जबी बोले तो ऐसे बोलना है, तो पता चले, the radius of spherical cell from which lens are formed is called radius of curvature C, तो the center of curvature C, तो the center of curvature C की definition क्या है, the center of the center of spherical cell from which lens are formed is called center of curvature C, तो थर्ड नमर की definition क्या है, of typical center of lens is called optical center of, four-number की definition क्या है? principle axis principle axis an imaginary line passing through center of curvature C and optical center O C O an imaginary line passing through center of curvature C and optical center O is called principle axis next definition when C aperture when C divide aperture to the diameter of reflecting surface yaka reflecting yaka concern reflecting the diameter of reflecting surface of lens is called aperture so this is principle focus principle focus principle focus F yaka suppose yaka kaya wai lens hai barabay or yaka uski kaya wai principle axis yaka uska optical center O O C yaka wai yaka wai kya wai kya wai lens ki principle axis ko jitne wai lens ki upar parallel kya wai incident ho dhe kya wai lens ki principle axis ko jitne parallel lens ki upar incident ho dhe after reflection after reflection after reflection woh sare koi point kya wai ho tjy woh point yaka wai principle focus F kya wai principle focus F mirror mirror me me reflection ho tjy lens transparent medium kya wai reflection kya wai reflection kya wai reflection mirror mirror light reflection back lens transparent is kya wai pass ho clear yaka lens principle axis ko parallel sare lens principle axis parallel sare lens incident ho after reflection woh kya wai point kya wai meet woh point kya wai principle focus f principle focus f last definition is focal length focal length f is called focal length but yaka p kya optical center kya optical center distance between optical center o o o o focus f o and principal focus f yaka o m f f f is called f f is called focal length c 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 אם c c o v c cin co c c c एन imaginary line passing through, passing through center of curvature C and optical center O, C-O. An imaginary line passing through center of curvature C and optical center O is called principal axis. चल इसके बाद में कौनसे definition आती है, aperture. कौनसे आती है, aperture. इसके बाद में कौनसे आती है, इसके बाद में कौनसे आती है, प्रिंसीबल फोकस, याने के लेंस के प्रिंसीबल एक्सिस को, parallel ray, जितने भी सारे lens के ऊपर, क्या होगी बाद, incident होगे, after reflection, यानकी converse होकर, ये सारे ray, क्या होगे, बाद, कोई एक point के दर mean के होगे, वो जो point है, इसको क्या बलते है बाद, प्रिंसीबल फोकस F, क्या बलते है बाद, प्रिंसीबल फोकस F, और लास्ट देपिनिशन है फोकल लेंग, कोंसी ये बाद, तो फोकल लेंग की देपिनिशन कोंसी, तो, the distance between optical center O and principal focus F, the distance between optical center O and principal focus F is called focal length, focal length small f, clear student, बोलो मैं सारी डेपिनिशन है फेपर में आए, लेख पाओगे, जरा पढ़ लो तो मैं आपको टाइम देता होगी, एक मिनिट का सारी डेपिनिशन पेम्पलेट में से पढ़ लोगे, पढ़ लो चलो जल्दिल बढ़ा हाद, चलो शुडर, पढ़ली साई डेपिनिशन, नहीं पढ़ियो तो पढ़ लो, फिर आगे पर यहां लो, करी में लोगे, की लो लोगे, पढ़ली प्यूर बड़ा हाद, रेपिनिशन तोाद, वहां लोगे, जो हूँ हादाद, वहां लोगे, अबारा नेक्स्ट विश्चन आता है, what are called spherical lenss, what are called spherical lenss, how many type of spherical lenss, which are there, तो बारा नेक्स्ट विश्चन है, what are called spherical lenss, what are called spherical lenss, how many type of spherical lenss, which are there, तो जाल, facts are formed from spherical cell, the lenss which are formed from spherical cells, are called spherical lenss, जो हम लोग किस में से बनाते हैं, काच्च के गोले में से बनाते हैं, किस में से बनाते हैं, काच्च के गोले में से ऐसे, जो लेंस से इंपो क्या पोते ही वही चैनि पडिसी अपिनिशन कही है वही दो देद्स वीचार पोड़ा पो स्परिकों सरफ कि अचाशं कि अ सुरिका तु कि जिति भंच संपुरिग लंस खर्थ मोन अंधर। ऋेकलंस पर लंच कर अला आा which are formed from spherical cell are called spherical lens. Clear? What are called spherical lens? To the lens which are formed from spherical cell are called spherical lens. There are two type of spherical lens. Number one, one side way, convex lens. One side way, is called convex lens. Convex lens discovering a lens having a lens having outer of the reflecting surface. A lens having outer of the reflecting surface. surface is called convex lens. What is called convex lens? Like, the lens which are formed from spherical cells are called spherical lens. स्थाइक बिशने वन्हाट दुटरा क्शोर्य हैं और टॉ आपप स्थारिक लेट वैंट तुट काईग सब्साइब और इंटा सिर्ग आपटरीः लेट के लिए बर निए अड सब्साइब और फ्लेट के लेट आपट टू gakै विए अटर अट्यू चर्टी सरफ इंट य है Convex lens, a lens having Outer curved Reflecting surface Is called convex lens Second of the definition कौंसी है बाइ? Concave lens कौंसी लाइ? Concave lens लाइ ये जो lens है ये lens है जरा जरा करो इसकी कौंसी surface Reflecting है बाइ? Inner surface कौंसी surface है बाइ? Inner direction में ये जो lens है वो पकसा लेकिसा बनेगा बे Concave lens तो क्या लिखेंगे? A lens Heavy Inner Curl Reflecting surface Is called Concave lens याद ले गए तो अमार का क्विश्व था What are called spherical lens? How many type of spherical lens? Which are there? तो फॉर्ट लेकिस को बलेंगे? The lens Which are formed from The lens Which are formed from Spherical Sells Are called Spherical lens या तो God lens दो रहे की मिनी को थे Second There are two type of There are two type of Spherical lens Number one Convex lens Number two Concave lens First number Convex lens Convex lens की definition One say A lens Having Outer Chord Refracting Surface A lens की Outer Chord Refracting Surface A lens Having Outer Chord Refracting Surface Is called Convex lens Second number Concave lens Concave Concave To discover A lens Having Inner Chord Refracting Surface A lens Having Inner Chord Refracting Surface Is called Concave lens या तो चलो फिसे बलो What are called Spherical lens A lens A lens Formed From Spherical Cell A lens Formed From Spherical Cell Are called Spherical Lens How many Types Spherical Lens So there Are two Types Spherical Lens Number One Convex Lens Number Two Concave Lens First Convex Lens Is Lens Having Outer Chord Refracting Surface Lens Having Outer Chord Refracting Surface Is called Convex Lens Second Concave Lens A lens Having Inner Chord Refracting Surface Is called Concave Lens First Concave Principle Axis Parallel After Reflection How many Concave Principle Focus F Second Concave Principle Focus F Mirror Incident After Reflection How many Principle Axis Parallel Third Number Concave Center Corvature C Center Corvature C Mirror Incident Concave Perth Perth Reflection Reflection Fourth Number Concave Concave Optical Center O Concave Obligally Sorry Pole P P P O P Obligally Incident Parallel Reflection Bi Obligally Parallel hen Reck US What F Figure Last Wallet P Or F To Objek To Reck Reck Over F Chard Type Reck पॉब्लेक वोचार डाइट के रे चलो सेंग वेशने कभेश रे आर यूज़ वे रे आर यूज़ तो इमेज़ पाइब लेंस कभेश ते जो इमेज़ बंदी उसके रिए ऐसे डाइट के रे यूज़ होते हैं कभेश रे रे यूज़ झार यूज़ तो इमेज़ पॉज़ पाइब ले बंदी झारर यूज़ तो इमेज़ फामचा र यूज़ वे रे वे इंच Tra टो इमेज़ पाइब दूपऊ बाई प्लेंग्स कबहें प्लेंग्स ये चोई विल्स बनती है वो बनाने के लिए एक वाई यूज़ होती है अब सुदन कला ख्यार करोगे अभी मीरर के अंदर सुन्दो अभी मीरर के अंदर अब्जेक्ट को डिफरन्ट प्लेस के उपर रखे इंफिनिटी बियोंद से आफ शीच बीट्वीज एंड एफ एट एफ बिट्वीज पीजिए ऑफ द्वाबर हमने में इमेज बनाए तो से इमेज बनाने के लिए हमें से की इमेज़ बनाने पड़ेगा कुए ये चल रही और फेसतेके तर केशल और जहींगें अफ्यकॉặt और तो त्वॉ अजियोगाँ और दर शोड़ おउसिते तर क्या पर एक्तर लेकर बैठो से लेंग दिवाइडर होगे अर्फ कर सकते हो यह तो आपके पास करण का स्ट्राइकर हो वह और याय वह देग लेंग इस सब्सक्राइकर से सब्सक्राइब करने के बाद इधर लेंस से बनाने कि मुझे बता है हमारे लेंस ऐसे बनेंगे आपके लेंस ऐसे हो जाएगे मगा इधर इसकी दरब यादो क्रीम रोल इसकी दर समझे आया तो कल क्या ने कर वेंगे इसके बनाने आगे वाले वीडियों में आप लोग सीएट ऐसे बनाने कि चलो सोपोसी सबरुज आएख कुंसा लेंस है कुंसा लेंस है अपिगल सेंकर और ये इसकी पहेंब़े प्रिंसीपल एक्सेस नाइक ये उसका क्याएब़े ऑपिगल सेंकर को पोसी जितना दूर F रखो, मैंने आपको सिखाया है, कितना डिस्टन्स लेंके 2 cm पोसी जितना जिवाई डैरेक्षण F रखो, सेम पोसी इधर भी, आपको क्या रखना हैं वे F रखना है प्लियार रख दिया आपकोने, दोरो साइड में डिस्टन्स मेंटेन होना चाहिए चलो, फर्स्त एए, अगर कोई रे, अगर कोई रे, अगर कोई रे, प्रिंसिपल एक्सिस को परेलर, अगर कोई रे, देखा, रे जबी ड्राव करो, समझ्टो, सर्भीस के उपर टक्छनी खरवारा हैं कभए यह जो मैंने लेंस ड्राव किया, समझना चरा, आपका रे लात काना चीए, एस की बिल्कुल सेंटर लाइन, कौसी लाइन है, सेंटर लाइन, रे जबी ड्राव करो, लाइने और रे ड्राव किया तो यहां तक रोक मत देना, समझ गए, कुछ लोग क्या करेंगे, या लेको काल ले जाना है, या पर सेंटर तक ले जाना है, अगर आप इंदर करते हो, यह आपर प्रॉप के ऊपर आए, देख़वा गया, यहां से आप रिफ्रेक्ट कर सकते हो, बहुत सब्सक्राव करते हो, तो यह अप्टिकल सेंटर की लाइन तक आपका रे आना चीए, यह जाएगा, यहां के रल ब्रॉप करेंगे, यह यह सेंटर लाइन तक रहा करेंगे, यह और की उफ्टिकल सेंटर की अब इन ओना हो, यहां पर इसकी लाइट हाटी हो तो याँ फर्स्ट नबर करेंगे बापर जो किया कब ऐसे कब फ्रिंसीपल एक्सिस को अगर कोई लें पैरेलल लेक्स के उपर इंसीडेक्ट होगा आप्टर इंफ्लेक्शन वो का से पास होगा प्रिंसीपल फोकस एप बट लेट मीरर के दर आगरने सेके साइड साहिश को अगर कोई पैसे साइड उसान कारें जोड़ मीर कने सेंग्स और सेक्वंुपर इंसरेक्शनों वो का सेपासों और जोड़नेस कोई मीरें होगा अन्यौट याय। है इनरों को प्रिंसिपल आप में से लेंस के उपर इंसटेन्ट आ दिया लाता है से सपोसर है और कमीजे के इसका अक्रील सेंटर है कि यह कह अधिक सेंटर को यह एको से इनसा है उतना इधर भी रखेंगे ऌसक्वर इले एक में से सब्सक्राइब करकर देख़ा मैं आधे portion के click कराएं प्रिंसीपल फूकस अगर कोई दे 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 प्रिंसीपल पूकस अगर कोई रहे, center of curvature C में से mirror के ओपर incident होता है, तो उसी पद के ओपर उसका reconnection होता है यहाँ पर third अगर का ray है, यही रहे mirror में 4 type के ray है और यहाँ पर इसने light ray होंके 3 type के ray है अगर कोई रे और्टीकल सेंटर O में से लेंस के उपर इंसिडेंट होता है तो उसी पर्थ के उपर उसका क्या हो जाता है वे रिफ्रेक्शन हो जाता है अगर कोई रे और्टीकल सेंटर O में से लेंस के उपर इंसिडेंट होता है तो उसी पर्थ के उपर उसका क्या होता है विफ्रेक्शन होता है ख्लियाशुटर्ट तो लेज्स से उसके लिए कंड़ा को साओं है अगर कोई अगर कोई है तो लेज्स के उपर इंसे जना होता है स्टूड आज हमने आज कि लिए डेपिनिशन चलाए फिर क्या चला है इसे पर नमबर फ्री टाइप के रेग बराबरे तो आज के लिए आज आपके लिए इतना बहुत काफी है यह पहले तीन थेयरी प्रिबेर करो लगबग अब हमारा चैप्टर एंडिंग के उपर है कर या परसो हमारा चैप्टर हतम हो जाएगा लाइक जैसे भीला आया था अब लगबग क्या आएगा लेंस तरह लेंस फोर्मिला और लास्ट थीएरी है या रखंग हमारा पूरा हो जाएगी अज के लिए इतना काफी है बर्लेंस फार्मिला चला देंगे तो कर दस मिनित का घडियों बनेगा इतने मिनित का बनेगा इसल कभाई एक बार आक्री क्लास में बहुत सारे बच्चे बढ़ते एक बार देवराज सिंग जाड़े हैं कभाई बिचारे गाव के बहार एक क्या बनाया होगा था हमारे पटिल भाई की लेक्वेज चुबलर ओट लो या को अभी तो पांकडा रखते हैं उसके उपर पेचारा सेड़ मूड में बैठा बिलकुल दिराज सुपर बैठा एक दम इतने उसके त्मी दोस्त आये देवेद्रवसी आया जुवाजशाह आया और क्रिश्च पंचार कोना है बैए आकर ओले यार देवराज तू यह एसना सेड़ बैठा है क्यों मूड में नहीं है तो आरदि बैए क्या करनके यहीज बिवी के साथ जग्रा बो गई तिनो दोस्ते पक्ते दोस्ते पेचिन क्या होत्वा तो देवराज दोस्ते थीन तिस हीन् में आपकर नहीं बोलेग Kabla त speaks बाले और यहर्या number 29च वोगए कल उसलिये मैं सेड़ कर दो दो canon है